ज्वाला मुखी के रामा कृष्णा गेस्ट हाउस में दो दिनों के लिए राजय स्तरी सत्रंज परत्योकता का आयोजन किया रिया जिसमें पूरे हिमाचल परदेश के बच्चों ने बाग लिया जन सक्ति स्टेट लेवल संत्रल संकी विदूशी शर्मा ने बताया कि ज्वाला मुखी के रामा कृष्णा गेस्ट हाउस में दो दिवसे अंडर 11 और अंडर 19 के 63 लड़कों और लड़कियों ने परत्योकता में बाग लिया इस परत्योकता में जीतने बारे लड़कों और ल स्टेट लेवल शत्रंग संक की जनरल सेक्टरी विदूशा शर्मा ने बताया कि ज्वाला मुखी के रामा कृष्णा गेस्ट हाउस में दो दिवसे अंडर 11 और अंडर 19 के 63 बॉइज और गल्स ने परत्योकिता में भाग लिया 63 बच्चों में 50 परतिशत लड़कियों ने भाग लिया और इस प्रतियोगिता को आगे बढ़ाने में अपना योगदान दिया उन्होंने कहा कि थोड़े ही दिनों में नेशनल शत्रंज प्रतियोगिता होने वाली है इस प्रतियोगिता में जीतने वाले बॉइज और गल्स को नेशनल के लिए चैनित किया जाएगा आज रिजल्ट क्लोजिंग है, रिजल्ट आउट होने वाला है अभी थोड़ी देर में और 63 बच्चों में इसके 50 पर्षंट इसके लड़किया हैं जोनोंने एक्रिवनी पार्टिस्टेक किया है और इस प्रतियों की तक क्या इससिस्टेशन हम आगे और बढ़ाना चाहेंग और चेंगिंशिप्स करवा के आप नैशनल भी होने वाले हैं अभी थोड़े दिन हमें लहापे भी यह आज़े बच्चे चैनलितों के आगे चाहेंगे अंडर 11 के प्रतिभागी उधे वीर सिंग ने बताया कि वे 9 साल के हैं और 4 क्लास में पढ़ते हैं वे 3 साल से शत्रंज खेल रहे हैं उन्होंने बताया कि दिली में वे 5 प्रतियोगिताएं खेल चुके हैं हिमाचल में अंडर 9 नैशनल एवम अंडर 9 स्टेट लेवल भी व भाग ले रहे हैं उन्होंने कहा कि वे इस प्रतियोगिता में मद्यस्तान पर रहे हैं उन्होंने कहा कि उन्हें खेलना अच्छा लगता है और खिलाडियों से भी वे काफी कुछ सीख के जा रहे हैं उन्होंने खिलाडियों को भी संदेश दिया कि अपने गेम पर फोकस कर आप कहा तोनमेंट खेल चुके हैं मैं डेली में पांच रेटिंग टोनमेंट खेल चुका हूं हिमाचल प्रदेश में एक अंडर 9 नाशनल से एक अंडर 9 स्टेट लेवल है और मेरा अभी अंडर 11 स्टेट है जिसमें सेकेंड किया और हमाचल स्टेट 9 में मैंने की फर्स्ट क अज़ लगा यहां पर मुझे आपके खेल के बहुत ज्यादा अच्छा लगा क्योंकि मैंने कुछ सीखा यहां पर प्लेयर से मुझे अपने टाइम पर कैसे ध्यान रखना है आप क्या मेसेज देना चाहते हैं बच्छों को यह मैसेज देना चाहता हूं अपनी गेम पर फो